नमस्कार दोस्तों जैमात आदीर श्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों आश्यम बात करने वाले हैं 17 एप्रेल 2021 शनी बार आपके राश्य भलके बारे में सबसे पहले जिनका भी आश्य बर्तरी है या फिर मारे अनवर्सरी है उन्हें हमारे तरफ से धेर शारी शुपकाम नाएं आप दिन दूगुनी राज चौगुनी की तरक्की पर रहे और आपके जीवन में हमेशा खुश हाली रहे मित्रो यश्य में आपकी लव लाई बिजन पर क्या आसर होगी हम पूरी विष्टार से जानेंगे तो आप इस वीडियो को मिश बिलकुल भी मत किजिए गा और सुरू से अंत तक जरूर देखिएगा जिने वीडियो के अंत में काफी अच्छे विचार दिये गई हैं आप जरूर देखिएगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जूड़ जाए ताकि आपके रासी से जूड़ी सभी जानकारिया आपको शमेश में पर मिलती रहे तो चलिए वीडियो को शुरू करती है आज के पंचांगशी दिन आज शनी बाहर का रहेगा महीना जो है वो चैत्र का र बन रही है जो कि यह ठीक रात्री के दो बच कर चोंतीस मिनट तक चलेगा और इसके आगे आद्रा नामक नक्षत्र जो है वह बना रहेगा योग की बात करें तो शोभन नामक योग बन रही है जो कि यह ठीक रात्री के शाथ बच कर अठारा मिनट तक चलेगा और इसके आ यहां बाट को चंद्र नुद्वा कर brush मे Kannसर ऑफृ इसके उसकें उपरांद नाप्र पाहँ पर 92 थै ए अर्थाथ आज का चुब शमय के नउयका नशनी करें बात चाही? और शुप शमय जो यह शुभय के 9 बचकर 17 मिलट से लेकर ठीक शुभय के 10 बचकर 52 मिलट तक चलेगा याद रखेगा मित्रों राहो कलकिस में किशी भी महत्पुर्ण कारी को बिल्कुर भी ना करें ओरना आपके कारी में किशी भी प्रकार की विग्ल बाधाएं उत्पन हो शकती है किश्मत मौका देती है पर महनत एक दिन चौका देती है शमय नो लगाओ तै करने में आपको क्या करना है वरना शमय तै करने का कि आपका क्या करना है कई जित बाकी है कई हार बाकी है अभी तो जिन्दिकी का शफर बाकी है यहाँ से चले है नई मंजिल के लिए यह एक पन्ना था अभी तो पूरी किताब बागी है सोजने से कहां मिलता है तमन्नाओं के शहर चलना भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए चलिए इसी के साथ जांती है आष्ट का विरिश्चिक राश्ची फल और पूरे दिन की घटनाओं की चानकारी विरिश्चिक राश्ची जात्कों के लिए कैशा रहेगा आष्च का दिन और क्या कहते है आष्च आपके सितारे तो चलीं हम पूरी विस्तार से जानेगे उनमें से शुंदर्य बोध काफी अशर रहेगा अगर आप शुंदर्ता से शंबंधित कोई उपजार ले शकती हैं तो पूरे दीन हश्य मजाक वाले मूड में रहेंगे और इसे कार्यस्थल पर भी माहल खुश नुमा रहेगा श्वास्त के अगर बात की जाए तो आप काफ से इसे रिजेक्ट कर देता है आपको इसी कारण उल्टी और दस्त हो शकती है अगर आप शंबले नहीं तो शमश्या गंभी रूप ले शकती है देशी अस्थर पर तौर की गई दवाईयां अपनाने की कोशिश करे प्रेम और शंबंद की अगर बात की जाए तो दिन के श पाटनर के शाथ घुमना फिरना और उनके शाथ होने का आनंद लेना चाहिए एक कपल के रूप में खुब पर एक हशने से आप आपगी शारी चिंताएं एक शाथ कायब हो जाएंगी करियर और धन के मामले में अगर बात की जाए तो आज आप आत्म विश्वाश और शाक कर आत्मक्त साक्षातकार या गरहके शांत किशी भी शौदे को दाई करने के लिए एक अच्छा दिन है आपको आच्छा लाब मिल शकता है अगर आप दिन के उत्रार्द में किशी कारी को लेकर कुश अटक सकती हैं कल के लिए मनुरंजन या मनुरंजन के लिए अपनी यो जरू लिखें धन्यवाद आज आपका दिन शुब हो